दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले घंटे को भी दबा दें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनिस आइडियाज और नएनी जैनकारी के वाला प्रेल भारत की युवा पीडी एक ऐसे दौर में है जहां वो जॉब सीकर की मेंटालिटी से निकल कर जॉब क्रियेटर बना चाहती है अपना खुद का बिजनिस टार्ट करके आप ना सिर्फ सेल्फ सफिशन बनते हैं बलकि आप दूसरों को भी रोजगार का अफसर दे पाते हैं आ आईए जानते हैं कि Alminium Foil Rewinding बिजनिस शुरू करने के लिए आपको कितना investment, area, machine और labor के जरूरत पड़ेगी आज हम बात करने वाले हैं Alminium Foil Rewinding मशीन के बारे में इस मशीन का काम यह होता है जंबो रोल को छोटे रोल में कनवर्ट करना आपको एक Alminium Foil Rewinding मशीन लगाने के लिए 500 स्क्यार फिट एरिया की जरूरत है और इसी एरिया के अंदर आप अपना raw material भी रख सकते हैं, machine भ को लगा सकते हैं और आप किसी शैड में भी लगा सकते हैं कहीं भी आप इस मशीन को लगा के अपना वेपार चालू कर सकते हैं हमारे पास जो Alminium Foil Rewinding मशीन है उसकी कीमत है 30000 रुपे प्लस 18% GST, transportation cost अलग से आपको देनी होती है इस मशीन को चलाने के लिए एक skilled operator की जरूरत होती है और एक helper की जरूरत होती है skilled operator का काम ये है कि वो machine को चलाता है, run करता है और जो helper का काम है उसको pack करना है रोल तयार होने के बाद helper उस रोल को box के अंदर pack करना है हम बात करते हैं raw material की, आपको raw material में aluminium foil jumbo roll चाहिए, core चाहिए, rewinding के लिए और packing के लिए आपको box चाहिए aluminium foil jumbo roll जो है, मार्केट में आपको kilo के हिसाब से मिलता है एक kilo की कीमत है तकरीबन 200 रुपे kilo with GST, इसमें GST जो है तो 18% लगता है इस बिजनेस को चालू करने के लिए आपको तकरीबन 500 रुपे की जरूरत होगी जिसमें machine प्लस आपका raw material दोनों चीजे उसमें आ जाएंगी electricity consumption के अगर बात करें तो तकरीबन machine का लोड है एक kilo watt electricity power consumption आपको तकरीबन 2.5 kilo watt की इसमें जरूरत होगी बाकि अगर आप अगर आप ऐल्मुनियम फॉयल रिवाइंटिंग machine लगाते हैं तो इसके साथ आपको और किसी machine के आवश्यक्ता नहीं है आपको जिसमें जरूरत होगी और बाकि किसी और अदल लाइसेंस के आपको ऐसी कोई खास जरूरत नहीं है मशीन के ऊपर अल्मुनियम फॉयल रोल बनाने के लिए सबसे पहले हमें मशीन के ऊपर अल्मुनियम फॉयल जंब रोल को लोड करना है फिर हमें मशीन के ऊपर को रखना है को रखने के बाद मशीन को हमने स्टार्ट करना है स्टार्ट होने के बाद रिवाइंडिंग आटोमेटिकली स्टार्ट हो जाती है जब रिवाइंडिंग फिनिश हो जाती है तो हमारे को को मशीन के ऊपर से हटाना है और मशीन के अंदर ह हमने ब्लेट फिक्स कर रहा है वहीं से उसको कट कर देना है और उसको टेप लगा के बॉक्स के अंदर रखके पैक कर देना है